नमस्कार आप देख रहे हैं जीटन यूज और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान आप सभी को जीटन की परिवार की तरफ से महिला दिवस की हार दिख शुब कामना है हो सकता है कि आपने मीडिया में अंतराष्ट्य महिला दिवस के बारे में सुना हो या फिर अपने दोस्तों को इस बारे में बातचीत करते हुए सुना हो मगर ये दिन क्यों मनाया जाता है? ये कब मनाया जाता है? ये कोई जश्न है? या फिर विरोध का प्रतीक है? क्या महिला दिवस की तरह कभी अंतरास्ट्रे पुरुष दिवस भी मनाया जाता है? और इस साल अंतरास्ट्रे महिला दिवस पर कौन-कौन से कारिकरम होंगे? पि 1910 में क्लारा जेट के नाम के एक महिला ने अंतिरास्ट्रे महिला दिवस की बुन्याद रखी थी अंतिरास्ट्रे महिला दिवस या महिला दिवस कामगारों के आंदुलन से निकला था जिसे बाद में सैयोगत रास्ट्रे ने भी सालाना जशन के तौर पर मान्यता दी इस दि रोक शहर में एक परेड निकाली उनकी मांग थी कि महिलाओं के काम के घंटे कम हो तनख्वा अच्छी मिले और महिलाओं को वोट डालने का भी हक मिले एक साल बाद अमेरिका की सोशिलिस्ट पार्टी ने पहला रास्ट्रे महिला दिवस मनाने का ऐलान किया इसे अंतरास्ट् आवाज उठाती थी उन्होंने अंतरास्ट्रे महिला दिवस मनाने का सुझाओ 1910 में डैन्मार्क की राजधानी में कामकाजी महिलाओं के अंतरास्ट्रे सम्मिलन में दिया था उस सम्मिलन में सत्रा देशों से आई सौ महिलाईं शामिल थी और वो एक मत से क्लारा के सुझाओ पर सहमत हो गई पहला अंतरास्ट्रे महिला दिवस 1911 में आस्ट्रेलिया, डेनमार्क, जर्मनी और स्विजरलैंड में मनाया गया इसका सतापदी समारो 1911 में मनाया गया अंतरास्ट्रे महिला दिवस की पहचान अकसर जामुनी रंग से होती है क्योंकि इसे इंसाफ और सम्मान का प्रतीक माना चाता है अंतरास्ट्रे महिला दिवस की वेबसाइट के मताबिक जामुनी, हरा और सफेद अंतरास्ट्रे महिला दिवस के रंग है कई देशों में अंधिरास्ट्रे महिला दिवस पर रास्ट्री अवकाश रहता है इस देश में रूस भी शामिल है जहां आठ मार्च के आसपास के तीन चार दिनों में फूलों की बिक्री दोगनी हो जाती है महिला दिवस सर्फ एक दिन के लिए महिलाओं को थैंक्यू या उन्हें तौफा देने के लिए नहीं मनाया जाता है ये दिन सालों से स्त्रियों के साथ हो रहे भेदभाव को दूर करने और ने समाज में बराबरी का हक दिलाने के लिए मनाया जाता है ये दिन महिलाओं के हक के लिए उठाई गई अवाजों का साथ देने का होता है सालों से अपनी जड़े जमा चुके पैत्रिक समाज में महिलाओं को पुरुषो जितनी आजादी और अधिकार आज भी कई जगाओं पर नहीं मिल पाए है इसलिए महिलाओं मनाना बेहद जरूरी है तो कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें कॉमेंट करके जरूर बताए